Hi friends, welcome to my channel. आज हम सूजी की नई ब्रेकफास्ट रेसिपी बनाने वाले हैं, जिसे आपने पहले कभी बनाई भी नहीं होगी और खाई भी नहीं होगी। ऐसी नई तरीके से आज हम सूजी की रेसिपी बनाने वाले हैं। खाने में टेस्टी और चटपटी रेसिपी बनाना चालू करेंगे। सबसे पहले हमें 1 कप जितनी सूजी लेनी है। यहाँ पर हमें बारीक सूजी लेनी है। अगर आपने रवा लिया है तो आपको थोड़ा पीस लेना है। अब हम इसमें 1/4 कप जितना बेसन डालेंगे। एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे। ब्रेकफास्ट को और भी टेस्टी और चटपटा बनाने के लिए इसमें हम चिली फ्लेक्स और ओरिगानो डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम इसमें नॉर्मल खट्टा दही डालेंगे। यहाँ पर मैंने 1 कप जितना दही लिया है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम इसमें 1 कप जितना पानी डालेंगे। पानी डाल के हमें अच्छे से मिक्स करना है। तो अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम इसे ढककर 15 मिनट के लिए रख देंगे। 15 मिनट के बाद चेक करेंगे तो देखो सूजी अच्छे से फूल गई है। अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। ब्रेकफास्ट में अच्छे कलर के लिए हम इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे। अब हम इसमें 2 टेबलस्पून जितना पानी डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर मैंने बैटर को अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हम इसमें 1 टीस्पून जितना ऑयल डालेंगे। ऑयल डाल के हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। इतना ही थिक बैटर बना के हमें तैयार करना है। अब सबसे पहले हमें एक मोल्ड लेना है, उसको अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लेना है। अब हमें बैटर में एक पैकेट इनो का डालना है और अच्छे से मिक्स कर देना है। इनो डाल के हमें ज़्यादा देर तक चलाना नहीं है। बैटर अच्छे से बन के तैयार हो चुका है। अब एक बाउल में हम इसे निकालेंगे। बैटर को बाउल में निकाल दिया है तो ये ऐसे इसे टैप करना है। एक कढ़ाई में मैंने पानी गर्म करने के लिए रख दिया था। अब हम इसमें एक स्टैंड रखेंगे। अब हम उसके ऊपर एक बाउल रख देंगे। इसे ढक देना है और इसे 15 से 20 मिनट तक इसे मीडियम लो फ्लेम पर स्टीम करना है। 15 मिनट के बाद चेक करेंगे तो देखो अच्छे से फूल गई है। अब हम चेक करेंगे कि अंदर से पक गया है कि नहीं। यहाँ पर मैंने टूथपिक से चेक किया है तो अच्छे से बन गई है। हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और बाउल को बाहर निकालेंगे। बाहर निकाल के 15 मिनट के लिए ठंडा करना है और ठंडा करने के बाद हमें ऐसे मिक्स कर देना है। ब्रेकफास्ट को और भी टेस्टी बनाने के लिए हम इसमें तड़का लगाएंगे। तड़का पैन में मैंने 1 टेबलस्पून जितना ऑयल ले लिया है। अब हम इसमें 1 टीस्पून जितनी राई डालेंगे, 1 टीस्पून जितना जीरा, फ्रेश कड़ी पत्ता, अब हम तड़के को जो ब्रेकफास्ट बनाया था उसके ऊपर डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए, जिससे मेरे आने वाली रेसिपी का नोटिफिकेशन मिलता रहे। गर्मा गर्म सूजी का ब्रेकफास्ट बनके तैयार है। अब हम इसे सर्व करेंगे। एक ब्रेकफास्ट बहुत ही टेस्टी लगता है, आप इसे घर पे ज़रूर ट्राई करना। ब्रेकफास्ट को और भी टेस्टी बनाने के लिए हम ऊपर से नमकीन सेव डालेंगे। अगर आपको खट्टा मीठा ब्रेकफास्ट पसंद है तो आप जब बैटर बना रहे हो तब भी इसमें चीनी डाल देना, तो बहुत ही टेस्टी और खट्टा मीठा ब्रेकफास्ट बनके तैयार होगा। अब हम ऊपर से अनार के दाने डालेंगे, फ्रेश धनिया पत्ती डालेंगे। टेस्टी और चटपटी सूजी की सेव khamni बनके तैयार है। आप इसे घर पे ज़रूर ट्राई करना। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you for watching.